हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका Vandana ki rasoi में। ना ही आटा और ना ही मैदा, बहुत ही क्रिस्पी करारी। इस तरीके से अगर आप एक बार स्नैक बना लेंगे तो हफ्ते में एक बार ज़रूर बनाएंगे। तो चलिए झटपट इसे हम बना लेते हैं। पाँच मिनट में बनने वाला स्नैक्स को हमें सबसे पहले एक कप पानी चाहिए। मेजरमेंट का प्रॉपर ध्यान रखिएगा। इसमें डालेंगे एक चम्मच Oil, कोई भी कुकिंग Oil डाल सकते हैं, टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डालेंगे। इसमें पानी में थोड़ा सा बॉयल आने देंगे। इसके बाद इसमें डालेंगे आधा कप suji और suji को हमें तब तक पकाना है जब तक ये डो के फॉर्म में ना आ जाए और कढ़ाई छोड़ने लगे। तो ये suji है तो पानी को बहुत जल्दी सोक कर लेता है, एक से दो मिनट लगेगा और ये फटाफट से ड्राई होने लगता है इस तरीके से देखेंगे तो। और suji बहुत जल्दी फूलता है तो इस वजह से पानी भी बहुत जल्दी सोक कर लेता है। तो ये देखिए एक से दो ही मिनट हुआ और प्रॉपर इस तरीके से एक डो के फॉर्म में आ गया है। और इसे हम एक मिनट तक और पका लेंगे गैस को स्लो करके। इस स्नैक्स को पूरा बनाने में पाँच मिनट लगता है, ज़्यादा से ज़्यादा सात मिनट लगेगा। सात मिनट में ये प्रॉपर क्रिस्पी नाश्ता बनके कंप्लीट हो जाएगा। इसे आप बच्चों को टिफ़िन में भी दे सकते हैं, बहुत टेस्टी लगती है। तो इसे हम एक बर्तन में निकाल लेंगे और थोड़े से ठंडा होने देंगे। देखिए फिंगर से हम टच कर रहे हैं तो बिल्कुल गुनगुना है, इसका मतलब ये ठंडा हो चुका है। तो इसे हाथों से हमें थोड़े से और मसल लेंगे जिससे ये अच्छे से मिक्स हो जाए और इसे आटे के फॉर्म में आ जाए, जैसे आटे का हम डो बनाते हैं वैसा। इसे जितना अच्छे से मसलेंगे उतना ही ये सॉफ्ट बनता है suji. तो ये इसको हम देख सकते हैं दो मिनट हो गया इसे मसलते हुए और प्रॉपर इस तरीके से एकदम सॉफ्ट हो चुका है। अभी हम इसमें डालेंगे आलू। हमने बॉईल करके एक आलू को कद्दूकस कर लिया है और इसमें डालेंगे आधा छोटा चम्मच jeera, आधा छोटा चम्मच कुटी हुई मिर्च, आधा छोटा चम्मच Ajwain. इसे हाथों से इस तरीके से क्रश करके डालेंगे, इसका फ्लेवर बहुत अच्छा आता है स्नैक्स में, तो इसको ज़रूर डालें। इसके बाद इसमें डालेंगे थोड़े से हरी मिर्ची, अगर आप इसे नहीं पसंद करते तो बिल्कुल स्किप कर सकते हैं। धनिया डालेंगे बहुत ज़्यादा, इससे बहुत ही टेस्टी सा स्नैक बनता है और खाने में बहुत टेस्टी लगता है, तो धनिया ज़रूर डालें। धनिया डालने के बाद इसे हमें एकदम अच्छे से मसलते हुए थोड़ा सा हाथों में Oil लगा के इसे एक सॉफ्ट सा डो बना लेना है, जिससे अच्छे से सब आलू मिक्स हो जाए suji में और इसमें एक सॉफ्टनेस आ जाए। तो दो से तीन मिनट इसे अच्छे से मसल लीजिएगा, जिससे क्या होगा कि यह बहुत ही क्रिस्पी और करारी बनेगी हमारा स्नैक्स। आलू डालने से suji है तो ऐसे भी क्रिस्पी बनती है। तो दो मिनट हमने मसलने के बाद देखिए इस तरीके से हो गया है और ना ही ज़्यादा कड़क है और ना ही ज़्यादा सॉफ्ट है, मतलब एकदम परफेक्ट है। थोड़ा थोड़ा छोटा छोटा हमने इसे लोइयाँ तोड़ लेंगे इसमें से और इस तरीके से गोला गोला बनाएंगे एकदम सॉफ्ट। ये देखिए देखने में कितना प्यारा लग रहा है। तो हमने यहाँ पे एक चकला ले लिया है और एक बेलन। चकले पे थोड़ा सा Oil लगाएंगे और उसके ऊपर से इस तरीके से बेल लेंगे। Oil अभी तक हम नहीं लगाए हैं, लेकिन अभी लगा रहे हैं। थोड़ा सा Oil हाथों में लेके ऊपर से लगा लेंगे और थोड़े से नीचे लगा देंगे। इससे क्या होगा कि नीचे चिपकेगा नहीं और ये अच्छे से हम आराम से बेल सकते हैं। इसमें ड्राई आटा लगाने की कोई ज़रूरत नहीं है। हमें इस तरीके से बेलने के बाद इसे लंबे लंबे स्लाइसेस में कट कर लेना है। सबसे पहले चरकोल भागों में काट कर काट लेंगे इस तरीके से।
ये स्नैक आप मन चाहे सेप दे सकते हैं, जैसे आप बनाना चाहते हैं वैसे बना सकते हैं। इसके बाद हम इसे त्रिकोण भुज में कट कर लेंगे इस तरीके से। तो ये बहुत ईजिली बन जाता है और बहुत झटपट बन जाता है। बिल्कुल पाँच मिनट में स्नैक्स बन के कंप्लीट हो जाएगा। तो यहाँ पे हमने तेल रख दिया है गर्म होने के लिए। यहाँ पे मेन चीज़ आपको ध्यान रखना है कि तेल एकदम गर्म होना चाहिए। गैस को आप मीडियम पे करके तेल पहले गर्म हो जाए, उसके बाद गैस को मीडियम पे रखिएगा। फिर उसके बाद एक एक करके स्नैक डालिएगा, फ्राई होती अब अभी इसके बाद हमें चलाना नहीं है। जैसे जैसे ये फ्राई होगा वैसे वैसे अपने से फ्राई होते हुए ऊपर आएगा और ये फूलने लगेगा। तो जो बहुत ही जल्दी बनती है और ये फूलता भी बहुत अच्छा है और खाने में जितना क्रिस्पी लगता है उतना ही टेस्टी लगता है। इसे आप अगर एक बार बच्चों को भी बना के देंगे, बड़े लोगों को भी देंगे तो बहुत पसंद आएगा। देख सकते हैं कितने अच्छे से फूल रहे हैं। तो इसे चलाना आराम से आप इसे पलटिएगा, ये बहुत ही सॉफ्ट होता है, इसे टूटने का भी डर होता है तो बहुत ईजिली पलट पलट जाएगा। और ये देखिए हमने दो मिनट ही इसे फ्राई किया है, बहुत ही प्यारा सा कलर आ चुका है और ये बिल्कुल अच्छे से फ्राई हो चुका है और क्रिस्पी भी हो चुका है। तो अभी हम इसे बर्तन में निकाल लेंगे झरना में और इसे थोड़ा सा ठंडा होने देंगे, उसके बाद सर्व करेंगे। एकदम मज़ेदार लाजवाब सा स्नैक्स हमारा बन के कंप्लीट है, बहुत ही टेस्टी, बहुत ही क्रिस्पी। तो गाइस मैं बता दूं कि अगर आपको मेरी स्नैक्स की रेसिपी पसंद आई तो प्लीज़ एक लाइक और सब्सक्राइब जरूर करिएगा और कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि आपको कैसा लगा। तो ये देखिए देखने में ही कितना लाजवाब लग रहा है, खाने में उतना ही टेस्टी है, हमारे घर सबको बहुत पसंद आया। आपको कैसा लगा?